हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। स्वागत आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हरियाणा में जो चुनावी बिगुल है बंद हो चुका है और 8 अक्टूबर को एक नई सरकार का गठन हरियाणा में हो चुका है। दोस्तों जी हां दोस्तों, जो मौजूदा सरकार थी बीजेपी, वही लगातार तीसरी बार रिकॉर्ड जीत के साथ स्पष्ट बहुमत के साथ सरकार बना रही है। बहुत सारी इसमें नई चीजें भी आपको सीखने को मिलेंगी। इसके साथ साथ दोस्तों, जो सबसे हॉट मुद्दा था इस बार चुनाव का, वो था जो 25,000 नौकरियां हैं हरियाणा सीईटी ग्रुप सी के तहत, जिनमें सीएम साहब ने कहा था कि मेरी शपथ बाद में होगी, आपका Result और Joining पहले होगी। तो क्या है उसकी पूरी अपडेट, क्या Result आने वाला है, क्या अगले 24 घंटों में धमाका हो जाएगा? जी हां दोस्तों, ये हमारी डेडलाइन है। आप बहुत सारे लोगों को फॉलो करते हैं जो 6 तारीख से कह रहे हैं कि आ जाएगा Result, आ जाएगा Result, जबकि हमने आपको पहले कहा कि आचार संहिता में Result नहीं आएगा, Result आपका या तो 10 को आएगा या फिर 11 तारीख को आएगा। तो आपको बहुत जल्दी यानी अगले 24 घंटे में आपकी सरकारी नौकरी का जो सपना है वो साकार होने वाला है। तो क्या है पूरी अपडेट जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और किसी प्रकार की लेटेस्ट न्यूज अपडेट को पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और वीडियो अगर आपको अच्छे लगे तो लाइक करके अप्रिशिएट जरूर करिएगा। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले तो जब आपका नया सीईटी हो रहा होगा तो उसमें एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा कि जो वर्तमान विधानसभा चुनाव हुए हैं इसमें कौन सी पार्टी को कितनी सीट मिली है, तो ये भी आपको डाटा थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। यहां पे देखिए दोस्तों, हरियाणा ने रचा इतिहास, 48 सीट जीतकर। ये आपको पता होना चाहिए कि बीजेपी को कितनी सीट मिली है दोस्तों, 48 सीट मिली है, जबकि कांग्रेस को 37 सीट मिली है और जो 5 है वो अदर्स को मिली है। बहुत सारी ऐसी पार्टियां हैं जिनका यहां पे खाता भी नहीं खुला है। ठीक है दोस्तों, सरकार बनने का ख्वाब दे रहे, चलो ये अलग चीज हो गई, इसको हम नहीं पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट मुद्दा यहाँ पे हो जाता है, ये आपको फैक्ट याद रखने हैं। कितनी सीट दोस्तों, कल मैंने आपको 4:30 बजे वीडियो दी थी, उसमें मैंने बताया था कि 74 सीटों में से 37 सीट तो बीजेपी जीत चुकी है। अगर यही मार्जिन रहा तो 50% के साथ, यानी लगभग 16 सीट में से 45-46 मैंने आपको बताई थी और मैंने कहा था कि एक दो निर्दलीय हो जाएगा, लेकिन यहां पे 48 सीट स्पष्ट बहुमत बीजेपी अकेले ही ले आई है। तो अब किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी डिसीजन मेकिंग में दोस्तों, ये सबसे बड़ी चीज होती है। ठीक है, आइए आगे देखते हैं। यहां पे चेहरे हैं जो यहां पे अलग-अलग सीट पे जीत के आए हैं, तो इनको भी आपको थोड़ा सा देखना चाहिए। और यहां पे एक सीट है दोस्तों, वो है अंबाला कैंट, है ना, अंबाला कैंट है भैया। वहां से जो अनिल विज हैं, है ना, अनिल विज जो है लगातार सातवीं बार जीत कर आ रहे हैं, ये अपने आप में एक बड़ा रिकॉर्ड है। शुरुआत के रुझान से अनिल विज पीछे चल रहे थे, लगभग 10 राउंड तक वो पीछे चले, उसके बाद वो जीत की ओर अग्रसर बढ़े और लगभग 7000 से ज्यादा वोटों से उन्होंने जीत आखिरकार दर्ज कर ली और ये अपने आप में रिकॉर्ड है। लगातार सातवीं बार विधायक बनना कोई छोटी चीज नहीं है दोस्तों, एक ही सीट से, ठीक है। तो ये इसमें रिकॉर्ड है दोस्तों। इसमें बहुत सारे अन्य रिकॉर्ड है, इनको हम थोड़ा देखना चाहेंगे, ठीक है। तो यहां पे जो सबसे बड़ी जीत का अंतर रहा वो था दोस्तों फिरोजपुर झिरका से मामन खान जो कि कांग्रेस के हैं, इन्होंने भाजपा के नसीम अहमद को हराया है लगभग एक लाख वोटों से, आप कह सकते हैं। एग्जैक्ट की अगर बात करें तो अट्ठानवे हजार चार सौ इकतालीस वोटों से हराया। ये सबसे बड़ी जीत के अंतर रहा यहाँ पे। इसके बाद नंबर दो पे आता है गढ़ी सांपला से चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा, कांग्रेस के, इन्होंने भाजपा के मंजू हुड्डा को हराया इकहत्तर हजार से ज्यादा वोटों से। इसके बाद जो हॉट सीट रही यहाँ पे दोस्तों, गुड़गांव से मुकेश शर्मा भाजपा अड़सठ हजार वोटों से जीत दर्ज की और बादशाहपुर से राव नरबीर सिंह भाजपा से साठ हजार से ज्यादा वोटों से यहाँ पे जीत दर्ज की। इसके अलावा दोस्तों एक सीट और है पानीपत ग्रामीण, यहाँ पे महिपाल ढांडा जो कि बीजेपी से हैं, इन्होंने सचिन कुंडू को हराया पचास हजार से ज्यादा वोटों से। तो ये कुछ पांच टॉप की जीत रही जिसमें बड़ा अंतर रहा। अगर हम सबसे छोटे अंतर की बात करें कि सबसे कम मार्जिन से कौन सी सीट यहां पे निकली है, तो वो है दोस्तों उचाड़ा कला, जींद के तहत ही आती है और यहां से देवेंद्र अत्री बीजेपी के हैं, इन्होंने ब्रजेंद्र सिंह को हराया कांग्रेस के, और यहां पे महज दोस्तों बत्तीस सीटों का अंतर रहा। यानी हम ये कह सकते हैं कि छोटी सी एक ढाणी, जो छोटी सी ढाणी होती है ना गांवों से, वहां से चुनाव हार गए, मात्र बत्तीस सीटों से सीट गवा दी है कांग्रेस ने। इसके अलावा दोस्तों डबवाली से आदित्य चौटाला जो कि इनेलो से हैं, इन्होंने अमित सियाग को हराया मात्र छह सौ दस वोटों से, यानी एक गांव इधर उधर हुआ और सीट निकल गई दोस्तों। इसके अलावा राजवीर फटरिया, राजवीर फरटिया कांग्रेस के हैं, लोहारू से इन्होंने बीजेपी के जेपी दलाल को हराया सात सौ बानवे वोटों से, ठीक है। इसके अलावा भी बहुत सारी सीट है जिनमें मार्जिन जो है दो हजार से कम रहा, किसी में तीन हजार से कम रहा, ठीक है दोस्तों। तो ये आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, मतलब इंटरेस्टिंग फैक्ट हो सकते हैं, इनको भी आपको नजर में रखना चाहिए। आइए अब बात करते हैं मुद्दे की। तो दोस्तों मैंने आपको पहले बताया था और ये चीजें निकल के कल ही आ गई थी कि जो हमारे नए सीएम साहब हैं मनोहर, जो नायब सिंह सैनी हैं, ये आप जो शपथ है ये शपथ कब लेंगे दोस्तों? बारह अक्टूबर को, ठीक है। बारह अक्टूबर को ये शपथ ग्रहण समारोह ले रहे हैं भैया, इनका पंचकुला में शपथ ग्रहण समारोह होगा, ठीक है। और ये मंत्रिमंडल में कौन हो सकता है कौन नहीं हो सकता ये आप पढ़ लेना। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि जो पच्चीस हजार भर्तियों का वादा सीएम साहब ने किया था, ठीक है, कि इन भर्तियों का Result हम देंगे, ज्वाइनिंग हम देंगे, तो क्या ये वादा पूरा कर पाएंगे? जी हां दोस्तों, Result आपका 10 या 11 तारीख को आने वाला है। हो सकता है कि 10 को ही आ जाए या 11 को, आप कंफर्म मान के चलिए 10 या 11, यानी अगले 24 घंटे में आपको बहुत बड़ी खुशखबरी मिल सकती है, जिसका इंतजार आप पिछले 3 साल से कर रहे हैं, जिसके लिए मेहनत कर रहे हैं, और आप सितंबर से उसका इंतजार कर रहे हैं। अगस्त में आपके पेपर हो चुके थे दोस्तों, और सितंबर पूरा आपने इंतजार में निकाला है। अब आपका इंतजार खत्म होने वाला है। अगले 24 घंटे में एचएससी बड़ा धमाका करने वाली है और हरियाणा सीईटी ग्रुप सी का एग्जाम का जो Result है वो डिक्लेयर हो सकता है। और ये हो सकता है दोस्तों कि 12 तारीख को जो शपथ ग्रहण समारोह होगा तो इसमें जो चयनित विद्यार्थी होंगे उनमें से कुछ बच्चों को 100-200 बच्चों या 50 बच्चों को बुला के उनको भी समारोह में शामिल किया जा सकता है। ठीक है, जैसे जब ग्रुप डी का Result आया था तब भी लोकसभा चुनाव में भी सीएम साहब ने पंचकुला बच्चों को बुलाया था, सिलेक्टेड कैंडिडेट को, तो वही यहां पे हो सकता है कि उनको बुला के जो सीईटी ग्रुप सी में लगेंगे, इंस्पेक्टर लगेंगे, पटवारी लगेंगे, जो टॉप के बच्चे होंगे उनमें 10 20 50 को बुला के वहां पे टेम्परेरी ज्वाइनिंग लेटर भी इश्यू किया जा सकता है। ये आपके लिए बड़ी खुशखबरी है दोस्तों। हालांकि ज्वाइनिंग में देखो कहने को बातें बहुत सारी होती हैं, लेकिन आप चीजों को समझिए, ज्वाइनिंग ऑन द स्पॉट नहीं हो सकती है। ज्वाइनिंग में हो सकता है कि 2-3 दिन का टाइम लग जाएगा, मेडिकल वगैरह भी होगा, उसके बाद आपकी ज्वाइनिंग होगी ना, तो रातों रात ज्वाइनिंग होगी, लेकिन वो इतनी जल्दी नहीं होगी कि भैया आज ही Result आया आज ही आपको ज्वाइनिंग करवा दी जाएगी, नहीं। पहले आपका मेडिकल होगा, तो मेडिकल के लिए भी 3-4 दिन का टाइम लगेगा, फिर आपकी ज्वाइनिंग होगी। तो मैं ये नहीं कह रहा कि ज्वाइनिंग हो जाएगी, लेकिन ज्वाइनिंग तो हो ही जाएगी। अब जब सरकार बीजेपी की आ रही है तो किसी प्रकार की कोई अड़चन नहीं है, ठीक है। ज्वाइनिंग भी आपकी विद इन 10 डेज 15 डेज में हो जाएगी, ठीक है, मैक्सिमम। लेकिन Result आपका अगले 24 घंटे में आ रहा है और आपका Result अगर आ गया तो फिर ज्वाइनिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी दोस्तों, ठीक है। तो ये बड़ी अपडेट आपके लिए है कि 12 अक्टूबर को जो दशहरा है उसी दिन आपको ज्वाइनिंग इशू हो सकती है टेम्परेरी तौर पे, जबकि Result आपका कल यानी 10 तारीख को या फिर 11 तारीख को, कल आचार संहिता हट जाएगी मेरे ख्याल से, आज तो नहीं हटेगी क्योंकि जम्मू कश्मीर और हरियाणा में एक साथ आचार संहिता लगी है तो एक साथ ही हटेगी। तो हो सकता है कि कल हटे तो कल शाम तक या कल रात को आपको, अ, धमाका देखने को मिल सकता है, नहीं तो परसों आप डेफिनेटली मान के चलिए कि 11 तारीख को डेफिनेटली Result आ जाएगा, ठीक है। 11 को नहीं तो 10 को तो मान के चलिए, इन 2 तारीख में आपका Result अटका हुआ है, ठीक है। और ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन अगर आपको लेना है बिना किसी झूठी उम्मीद के तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारे साथ जुड़े रह सकते हैं। और नए सीईटी के लिए हम क्लास भी लेके आएंगे, डेली बेसिस पे एक क्लास आपको देंगे दमदार बढ़िया कंटेंट से लबालब आपको एक क्लास हम देंगे जिसको पढ़ के आपको मजा आ जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करके अप्रिशिएट करिए, कमेंट करके बताइए कि आपका क्या फीडबैक है।
Result आएगा, क्या ज्वाइनिंग मिलेगी कि नहीं मिलेगी, या केवल ये भी एक चुनावी स्टंट था? मुझे तो लगता नहीं ऐसा, क्योंकि मुझे लग रहा है कि Result अब आपका आने ही वाला है अगले 24 घंटे के अंदर अंदर। दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद।